नमस्कार, वन इंडिया में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मोहित खान। भारतीय Under-19 टीम ने कमाल का खेल दिखाया और इंडिया ने पांचवी बार Under-19 World Cup का खिताब अपने नाम किया। वेस्टइंडीज में इंग्लैंड के खिलाफ फाइनल मुकाबला खेला गया और भारतीय टीम ने इंग्लिश खिलाड़ियों को चार विकेट से हराकर शानदार जीत हासिल की। भारत और इंग्लैंड के बीच Under-19 World Cup के फाइनल मुकाबले में Raj Bawa का जलवा देखने को मिला। इस जीत में चंडीगढ़ के Raj Bawa ने बेहद अहम भूमिका निभाई और गेंद और बल्ले दोनों से भारतीय टीम को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई। एक तरफ जहां Raj Bawa ने पांच विकेट लिए तो दूसरी ओर 35 रन का योगदान भी दिया। इस खेल के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच भी चुना गया। इस पूरे टूर्नामेंट में Raj Bawa ने दो सौ बावन रन बनाए और नौ विकेट अपने नाम किए। इस प्रदर्शन के साथ ही Raj Bawa under 19 World Cup के फाइनल में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले गेंदबाज भी बन गए। इससे पहले ये रिकॉर्ड पाकिस्तान के अनवर अली के नाम था, जिन्होंने 2006 Under-19 World Cup के फाइनल में भारत के खिलाफ 35 रन देकर पांच विकेट हासिल किए थे। साथ ही Raj Bawa under 19 World Cup final में पांच विकेट लेने वाले पहले भारतीय बॉलर भी बने। Raj Bawa की फैमिली का खेलों से गहरा नाता रहा है। उनके दादा स्वर्गीय Tarlochan Singh Bawa हॉकी के खिलाड़ी थे। जब भारतीय हॉकी टीम ने 1948 में London Olympics में gold medal जीता था तो उनके दादा भारतीय हॉकी टीम के सदस्य थे। इतना ही नहीं, Raj Bawa के दादा उन्नीस सौ बावन में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान भी बने। Raj Bawa के पिता Sukhwinder पूर्व cricketer Yuvraj Singh को भी बचपन में कोचिंग दे चुके हैं। Yuvraj Singh ने भारतीय टीम को बैट और बॉल से कई मुकाबलों में जीत दिलाई थी। युवराज के शानदार परफॉर्मेंस को देखकर Raj Bawa ने उनके नक्शे कदम पर चलने का फैसला किया। युवराज की तरह Raj Bawa भी बारह नंबर की जर्सी पहनकर खेलते हैं। Raj Bawa ने इस World Cup में युगांडा के खिलाफ बाईस जनवरी को खेले गए मुकाबले में एक सौ बासठ रन की नाबाद पारी भी खेली थी। इससे पहले उन्नीस जनवरी को उन्होंने आयरलैंड के खिलाफ भी बावन रन का योगदान दिया था। इस World Cup में अपने पहले ही मैच में साउथ अफ्रीका के खिलाफ उन्होंने सैंतालीस रन देकर चार विकेट भी अपने नाम हासिल किए थे। पिछले वर्ष उन्होंने एशिया कप में अफगानिस्तान के खिलाफ तैंतालीस रन भी बनाए थे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट के लिए आप बने रहें वन इंडिया के साथ।